सारा सियासी घमासान अब राजस्थान में शिफ्ट होता दिखाई दे रहा है। कांग्रेस का चिंतन शिविर तो होना ही है, साथ ही साथ में बीजेपी और कांग्रेस की असली आजमाइश भी राजस्थान में होनी है। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव हो चुके हैं। उत्तर प्रदेश में तो बीजेपी को जबरदस्त जीत मिली ही, साथ ही साथ बाकी के चार राज्यों को भी बचा लिया। पंजाब एक ऐसा राज्य रहा जहां पर आम आदमी पार्टी ने बड़ा उलटफेर कर दिया और राजनीति में अपनी मजबूत धमक भी दिखा दी। अब राजस्थान वो जगह है जहां पर कांग्रेस या तो वापसी कर सकती है या फिर बीजेपी एक और राज्य में काबिज हो सकती है। यहां पर इन दोनों के बीच में ही जबरदस्त टक्कर देखने को मिल रही है और हाल के दिनों में जिस तरह से सियासत गरमाई है राजस्थान में, उससे ये साफ हो गया है कि दोनों ही राजनीतिक पार्टियां पूरी तरह से चुनावी घमासान के लिए तैयार हैं। अब सबसे बड़ा सवाल सवाल यह है कि बीजेपी की तरफ से आखिर कौन है मुख्यमंत्री पद का चेहरा। अभी तक वसुंधरा राजे सिंधिया बीजेपी का चेहरा रही हैं। ये तय माना जा रहा है कि इस चुनाव में वसुंधरा राजे सिंधिया के नेतृत्व में शायद चुनाव न लड़ा जाए। हालांकि उनके चेहरे की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है, क्योंकि हर बार यही होता है। पिछली बार भी जब चुनाव हो रहे थे तो इसी तरह के सवाल खड़े हुए थे और वसुंधरा राजे सिंधिया एक बार फिर चेहरा बनकर आई थी। तो लंबे समय से क्रेडिबल चेहरा, लेकिन ये तय माना जा रहा है कि इस बार उन, उनके एरोगेंस को लेकर, उनके व्यवहार को लेकर इस तरह के कई आरोप लगते रहे हैं बीजेपी की तरफ से ही, लेकिन वो एक कामयाब चेहरा भी रही हैं, इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता। बहरहाल वसुंधरा राजे सिंधिया अगर बीजेपी का चेहरा नहीं है तो कौन चेहरे हो सकते हैं? कुछ चेहरे आपको चौंका सकते हैं और इनके नामों की चर्चा पुरजोर तरीके से राजस्थान की राजनीति में, खास तौर पर बीजेपी के हलकों में हो रही है। इनमें सबसे चौंकाने वाला नाम हो सकता है लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी का। ओम बिरला जी यूं तो संवैधानिक पद पर हैं और लोकसभा के अध्यक्ष हैं, हालांकि वो राजस्थान से ही आते हैं, कोटा से चुनाव भी जीतते रहे हैं, लेकिन ओम बिरला जी का नाम अचानक से राजस्थान चुनाव के पहले बहुत तेजी से उभर कर आया है। उनके नाम के उभरने की कई वजह है। उनकी एक साफ छवि भी रही है, प्रधानमंत्री मोदी के एक समय पर करीबी रहे हैं। अब संवैधानिक पद पर बैठा आदमी क्या मुख्यमंत्री पद के लिए जा सकता है? तो हमने देखा है उत्तर प्रदेश में बेबी रानी मौर्य जो कि लड़ी भी और उसके बाद में मंत्रिमंडल में भी शामिल हुई, वो खुद भी राज्यपाल रह चुकी थी। तो राज्यपाल के बाद वो एक्टिव राजनीति में आई और ऐसे कई उदाहरण हैं। ये तो एक उदाहरण है जो भी मुझे याद आया और हाल के दिनों का है, इसलिए आपके सामने रखा। तो इस संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता कि ओम बिरला राजस्थान में बीजेपी के लिए एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं और उनका नाम पुरजोर तरीके से चल रहा है। क्या सिर्फ वही चेहरा है? नहीं, बीजेपी में ऐसे कई चेहरे हैं जिनके बीच में भी खींचतान है। दूसरा बड़ा चेहरा हो सकते हैं गजेंद्र सिंह शेखावत। जल शक्ति मंत्रालय जैसा महत्वपूर्ण काम प्रधानमंत्री मोदी ने, क्योंकि उनके लिए जल शक्ति सबसे महत्वपूर्ण रहा था, वो गजेंद्र सिंह शेखावत जी को दिया गया और राजस्थान की पॉलिटिक्स में वो हाल के दिनों में जबरदस्त तरीके से एक्टिव दिखाई दे रहे हैं। उनकी इन एक्टिविटीज से साफ है कि वो नेतृत्व कर रहे हैं एक तरीके से, ऐसा दिखाई पड़ता है।
हालांकि देखिए, अध्यक्ष जो होता है उसको भी दौड़ में हमेशा माना जाता है, लेकिन हमने ये देखा है कि जनता के बीच जो लोकप्रिय होते हैं या बड़े नाम होते हैं और केंद्र की सियासत में भी जिनका दखल होता है, उनका मुख्यमंत्री पद जो है वो ज़्यादा स्ट्रांग उनका कैंडिडेचर बन जाता है। और गजेंद्र सिंह शेखावत एक ऐसा ही नाम है, तो उनकी संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता है। दो बड़े नाम हैं। एक और तीसरा नाम अचानक से चर्चा में आया और अमर उजाला से उन्होंने खास बातचीत भी की, उनका नाम है राज्यवर्धन सिंह राठौड़। पहले बेहतरीन खिलाड़ी, देश का सम्मान बढ़ाया, उसके बाद में केंद्रीय मंत्रिमंडल का हिस्सा भी बने, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस बार के मंत्रिमंडल में उनको मौका नहीं मिल पाया। लेकिन राजस्थान में उन्हें राजनीति करने का और अपनी एक्टिविटीज़ को बढ़ाने का मौका मिला और पिछले काफ़ी समय से वो राजस्थान की लोकल राजनीति में काफ़ी काम करते रहे हैं और चुनाव के ठीक पहले एक बार फिर राज्यवर्धन सिंह राठौर काफ़ी एक्टिव दिखाई दे रहे हैं। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि इस बार के विधानसभा चुनाव में उन्हें महत्वपूर्ण भूमिका दी जाएगी। चुनाव के दौरान चुनाव जीतने के बाद क्या भूमिका होती है, ये बड़ा सवाल रहेगा, क्योंकि बहुत सारे दिग्गज चेहरों के बीच उनकी दौड़ चल रही है। युवा चेहरा है, उनकी भी साफ छवि है, प्रधानमंत्री मोदी उन्हें पसंद करते थे, हालांकि इस बार मंत्रिमंडल में उन्हें नहीं लिया गया, इसको लेकर कई बातें सामने आती रहीं। लेकिन राजस्थान की जो लोकल राजनीति है या राज्य के स्तर की राजनीति है, उसमें राज्यवर्धन सिंह राठौर के चेहरे से इनकार नहीं किया जा सकता है। वसुंधरा राजे सिंधिया हमेशा से दौड़ में रही ही हैं, वो तो पहले भी मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। इसके अलावा चाहे बीजेपी के अध्यक्ष हों या कई और चेहरे हों, वो भी दौड़ में दिखाई दे रहे हैं। लेकिन ये तीन नाम बहुत महत्वपूर्ण हैं, जिनमें ओम बिरला जो कि लोकसभा के अध्यक्ष हैं, गजेंद्र सिंह शेखावत और राज्यवर्धन सिंह राठौर, इन तीन चेहरों पर बीजेपी दाव खेल सकती है। अब देखना यह होगा कि क्या संयुक्त नेतृत्व के साथ बढ़ा जाएगा। कई राज्यों में ऐसा होता है कि जब आपकी सरकार नहीं होती है तो आप किसी एक चेहरे को सामने नहीं रखते हैं। हालांकि बीजेपी आमतौर पर किसी ना किसी चेहरे के नेतृत्व में या किसी एक पोस्टर फेस के साथ में चुनाव मैदान में जाती है, लेकिन राजस्थान में क्या इस बार ऐसा होगा, ये भी थोड़ा सवालों के घेरे में है। या फिर सबको जिम्मेदारियां दी जाएंगी और प्रदर्शन के आधार पर फिर बाद में किसको क्या मिलता है इस पर विचार किया जाएगा। बीजेपी बहुत कॉन्फिडेंट दिखाई दे रही है, हालांकि बहुत सारे चेहरों का होना यह अशोक गहलोत का कॉन्फिडेंस बढ़ाता है। वर्तमान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कह रहे हैं छः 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 चेहरे हैं बीजेपी की तरफ से, कौन होगा मुख्यमंत्री, तो उनको ये एक कॉन्फिडेंस भी दिखाई देता है कि आपसी तोड़फोड़ भी देखने को मिल रही है बीजेपी में। लेकिन बड़ी अंदरूनी तोड़फोड़ तो वो खुद भी झेल रहे हैं। सचिन पायलट, अशोक गहलोत, कौन नहीं जानता है कि कितना दो फाड़ कांग्रेस में इस वक्त हो चुका है, तो उनकी मुसीबतें भी उतनी ही बरकरार हैं। बहरहाल पहले तो क्या बीजेपी अच्छा प्रदर्शन कर पाती है, हाल के चुनावी नतीजों के बाद बीजेपी का कॉन्फिडेंस बढ़ा है, अगर अच्छे परिणाम आते हैं बीजेपी के लिए तो फिर चेहरा कौन होगा, इसको लेकर भी कवायद शुरू हो गई। और ये कुछ नाम हैं, कुछ चेहरे हैं जो इस समय रेस में सबसे आगे चल रहे हैं।
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।